नमस्ते, मैं कर्नल Keshab Rai. आज तकदा कैंटोनमेंट टिस्टा वैली समष्टि का ये गेल स्कूल डाँडा में हमारे भूतपूर्व सैनिक और भूतपूर्व अर्धसैनिक को के बीच में मैं हूँ। आज का दिन में सबसे इम्पोर्टेंट बात चल रहा है Agnipath और Agniveer. Agnipath और Agniveer ये एक नया व्यवस्था है। हर एक व्यवस्था का सकारात्मक पहलू होता है, नकारात्मक पहलू होता है। इसके बारे में आज हम कुछ नहीं बोलना चाहेंगे। इसको विस्तृत रूप में अध्ययन करके इसमें मैं अपना प्रतिक्रिया देना चाहता हूँ। मगर आज मैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात रखना चाहता हूँ मीडिया का सामने। वो है जो पिछले दो साल में CEE एग्ज़ाम बोलता है, कॉमन एंट्रेंस एग्ज़ाम जो recruitment के लिए होता है, वो नहीं हो पाया और हमारे कई युवक recruitment rally, document check, physical test, medical test सब पार करके CEE एग्ज़ाम के लिए इंतज़ार में बैठे बैठे हैं। हमारे पहाड़ी क्षेत्र में, दार्जिलिंग पार्वतीय क्षेत्र में तकरीबन 278 का करीब ऐसे युवक बैठे हैं। और कल हमको प्रेस ब्रीफिंग में हमने देखा कि ये recruitment प्रोसेस पूरा रद्द कर दिया गया। तो हमारा अपील है, ये जो हमारे युवक जिन्होंने recruitment प्रोसेस पूरा करके सिर्फ CEE के लिए इंतज़ार में बैठे हैं, उनका recruitment प्रोसेस रद्द नहीं किया जाए, जैसे कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया गया। उनको सिर्फ एक ऑप्शन लिया जाए उनसे कि ये पुराना recruitment प्रोसेस नहीं, हम ये Agnipath Agniveer का recruitment प्रोसेस में हम हमको एक्सेप्टेबल है करके उनसे ऑप्शन लिया जाए और उनका जल्द से जल्द CEE एग्ज़ाम कराया जाए और उनको Agniveer का प्रथम बैच करके उनका ट्रेनिंग जल्द से जल्द शुरू कराया जाए। आ, हमको अभी विस्तृत जानकारी नहीं है, मगर हम अंदाज़ा लगा सकते हैं यदि सरकार ने चाहा, आर्मी हेडक्वार्टर ने चाहा तो ये पुराना जो डॉक्यूमेंट चेक, फ़िज़िकल टेस्ट और मेडिकल टेस्ट पास करके बैठे हुए लड़के का, लड़के का, युवकों का ये CEE एग्ज़ाम का प्रोसेस और उनका ट्रेनिंग सेंटरों में रिपोर्ट करने का प्रोसेस एक महीने के अंदर पूरा हो सकता है। इसीलिए जो आज कल बताया जा रहा था कि पहला बैच अग्निवीरों का ट्रेनिंग दिसंबर तक में शुरू होगा, वो तो अभी हो सकता है जुलाई में। और यही अपील है हम सब भूतपूर्व सैनिक, भूतपूर्व अर्धसैनिक का, हमारे प्रिय नेता श्री नरेंद्र मोदी जी, देश के प्रधानमंत्री, हमारे रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह, हमारे थल सेना अध्यक्ष श्री मनोज पांडे जी, उन सबको हमारा ये अपील है कि जो अभी ये जितना लड़के CEE के लिए इंतज़ार में बैठे थे, उनको प्रथम बैच Agniveer की तरह लिया जाए और जल्द से जल्द CEE एग्ज़ाम करा के उनको ट्रेनिंग शुरू किया जाए। इससे जो हमारे बटालियंस है, जिसमें पिछले दो साल से recruitment नहीं होने के वजह से डेफिशिएंसी हुआ है, उनका क्या हालत है हमको अभी पता नहीं है, मगर शायद उन बटालियन कमांडर का भी कुछ जल्दी उनका परेशानी दूर हो जाएगा, ये हम एक्शन लेंगे तो। और इसमें जो लड़के का CEE एग्ज़ाम के लिए इंतज़ार में बैठे थे और CEE एग्ज़ाम रद्द हो गया, उनके ऊपर बहुत मानसिक दबाव आया है, परिवार में मानसिक दबाव आया है, ये भी समाधान हो जाएगा। हम सभी एक बार फिर अपील करते हैं कि जो recruitment प्रोसेस पूरा करके सिर्फ CEE के लिए, कॉमन एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए इंतज़ार में थे, उनको सिर्फ एक ऑप्शन लिया जाए और उनको CEE एग्ज़ाम करा के प्रथम बैच Agniveer का ट्रेनिंग शुरू कराया जाए जुलाई के अंदर अंदर। नमस्ते।